इस वात की बड़ी कबर आपको बता दे, खुशखबरी है ये भारत के लिए सुभी के सबसे ताजा बुलेटिन में ये सुखत शुरुआत बुलेटिन के हम करने जा रहे हैं भारत से 14,000 किलो मीटर दूर माक्सिको से एक खुशखबरी आई है उत्तरी हमारे की देश माक्सिको में चल रहे है शूटिंग माक्सिको में माक्सिको में गोल मेडल जीता है मुझे पूरी उमीद है कि मैं बहतरीन परदर्शन करूंगे और उभरती सितारा है मानू भाकर इस्से पहले दस मिटर और एयर पिस्टल में जो शरजार रही है उन्होंने भी गोल जीता और उसके पाद ये खुश्कबरी मनु भाकर ने दी दस मिटर और एयर पिस्टल में इये ख़ताब अपने नाम करके पूरे देश को गर्व करने का मौका दिया है पुरे देश को मनुभाकर पर गर्भ है आपको बता दे इससे पहले मनुभाकर ने कई राष्ट्रिय चेंपिनशिप जीती है और एशियन चेंपिनशिप भी मनुभाकर के खाते में गई थी जापान में अब से कुछी दिन पहले हुई थी बेहतरीन परदर्शन पिशले कई दिरों से लगातार मनुभाकर का राया है जिसे उन्हेंने वर्लकप में बिजारी रखा अब महिला शूटर मनुभाकर ने गोल जीता है 10 मिटर एयर पिस्टल में ये गोल्ड मेडल मनुभाकर के नाम रहा है माक्सिको में चल रहा है आपको बता दे कि शूटिंग वर्लकप जिसमें ये जंडा फैराया है मनुभाकर ने शरजार रिजवी पहले ही गोल जीत चुके थे 10 मिटर एयर पिस्टल में अब हर्याना के जज़जर की रहने वाली मनुभाकर ने देश को सर उंचा करने का मौका दिया है आपको बताते हैं कि उम्र सर्फ 16 साल है मनुभाकर की उम्र सर्फ 16 साल है घंटों के प्रैक्टिस का नतीजा ये कि मनुभाकर ने वर्ल्ड कप में गोल जीता इससे पहले एशियन शूटिंग में सिलवर भी जीत चुकी है मनुभाकर और मनुभाकर का पिछले कई दिनों से लगातार बेहतरीन परदाशन रहा पहले राष्ट्री चेम्पिनशिप में उसके बाद फर जो वर्ल्ड लेवल पे हुई एशिन चेम्पिनशिप रही और उसके बाद अब मनुभाकर ने वर्ल्ड कप में आकर के गोल्ड जीता है औ से पहले ही उन्हें ने कहा था कि मुझे उम्मीद है कि मैं बहुतरीन परदर्शन करूंगे और एक नए एक मैडल तो इमें जरूर लेकर आऊंगे और ऐसा ही हुआ आपने वादे को पूरा किया मैकक्सिको में वल्लकप रत्योगिता चल रही है जिसमें शूटींग वल्लकप में मनु भाकर ने गोल जीटा है विमिन्स टेन मीटर शूटींग में यह गोल जीता है 16 साल की है मनुभाकर जजजर की रहने वाली है घंटों की प्रैक्टिस का नतीजा कि मनुभाकर आज इस खदम पर खड़ी है इस जगा पर खड़ी है और इससे पहले इसी चैंपिंशिप में भारत के शरजार रिजवी ने भी 10 मिटर एयर पिस्टिल में भी गोल जीता शरजार रिजवी ने अपने पहले आई-स-स-फ विश्व कप में विश्व रिकॉर्ड के साथ गोल्ड पर निशाना साधा शरजार ने मौझूदा ओलम्पिक चैंपियन को हरा करके गोल्ड जीता है जो कि वाके में उनके लिए एक बड़ी बात है जो मौझूदा चैंपियन है उनको शरजार ने हरा कर ये गोल्ड अपने नाम किया है ये है एबी बी नियूज आपको रखे आगे